Hello everyone, welcome back to knowledge for future study channel. इस वीडियो में हम राजस्थान के पर्वत एवं पठार इससे संबंधित क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि प्रीवियस ईयर परीक्षाओं में आए हुए हैं और आने वाले एग्जाम्स के लिए इम्पोर्टेंट है। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। पहला क्वेश्चन है, एक तरफ अरावली शिखर दे रखे हैं और दूसरी तरफ जिला दे रखा है और हमको लिस्ट मैच करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले है रघुनाथगढ़। जो रघुनाथगढ़ चोटी है वो पड़ती है सीकर जिले में, ठीक है। और इसकी ऊंचाई कितनी है? इसकी ऊंचाई है 1055 मीटर। ये आपको याद रखनी है, फेमस चोटी है और इम्पोर्टेंट भी है। अगली है शेर। जो शेर है वो राजस्थान की दूसरे नंबर की चोटी है और ये सिरोही जिले में पड़ती है। पहले नंबर की चोटी है गुरु शिखर जिसकी ऊंचाई है 1722 मीटर और दूसरे नंबर की है शेर जो सिरोही में पड़ती है और इसकी ऊंचाई है पंद्रह सौ सत्तानवे मीटर, ठीक है। तीसरे नंबर की जो चोटी है वो है देलवाड़ा जो भी सिरोही में पड़ती है और इसकी ऊंचाई है 1442 मीटर। अब है हमारा जरगा। जो जरगा चोटी है वो उदयपुर एवं राजसमंद दोनों में पड़ती है और इसकी जो ऊंचाई है वो है 1431 मीटर। चौथे नंबर की चोटी है जयगढ़, यहाँ पर जो दे रखी है, वैसे चौथे नंबर की राजस्थान में पूछा जाए तो चौथे नंबर की जरगा है, ठीक है। गुरु शिखर, शेर, दिलवाड़ा और जरगा, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन में जयगढ़ है तो जयगढ़ कहाँ पर है? जयगढ़ जयपुर में है, ठीक है। और जयगढ़ की ऊंचाई कितनी है? जयगढ़ की ऊंचाई है 648 मीटर, ठीक है। तो ये चारों चोटियों की मैंने आपको ऊंचाई बता दी है, किस जिले में है ये भी बता दिया है, इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोबारा से हमको पर्वतीय चोटी और जिला मैच करना है। तो शेर अभी मैंने ऊपर वाले क्वेश्चन में बताया था सिरोही में है और इसकी ऊंचाई है पंद्रह सौ सत्तानवे मीटर। जयगढ़ जयपुर में है 648 मीटर। जयगढ़ फेमस है, याद रखना है आपको, क्योंकि आप जयगढ़ को याद नहीं रखते हो, भूल भूल सकते हो, इसलिए जयगढ़ को याद रखना है, जयपुर में है और इसकी ऊंचाई जरूर याद रखनी है, 648 मीटर है। रघुनाथगढ़ सीकर में है 1055 मीटर। कुंभलगढ़ राजसमंद में है और कुंभलगढ़ की जो ऊंचाई है वो है 1224 मीटर, ठीक है। तो ये आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित करना है। जो बाबाई की पहाड़ी है वो है झुंझुनू और जयपुर में। कहाँ पर है? झुंझुनू और जयपुर में। इसकी ऊंचाई कितनी है बाबाई की पहाड़ी की? वो है 780 मीटर। तारागढ़, तारागढ़ है अजमेर में और तारागढ़ की जो ऊंचाई है वो है 873 मीटर। तारागढ़ अजमेर में है।
ठीक है। सायरा, जो सायरा चोटी है ये है उदयपुर में, जो सायरा चोटी है ये है उदयपुर में, और जो इसकी ऊंचाई है वो है 900 मीटर। रोजा भाकर, रोजा भाकर की ऊंचाई है 730 और ये कहाँ पर है रोजा भाकर? ये है जालौर में। ठीक है, तो मैंने आपको जिले भी बता दिए हैं। बावाई चोटी झुंझुनू जयपुर में, तारागढ़ अजमेर में, सायरा ये सायरा है उदयपुर में और रोजा भाकर है जालौर में, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन हमको मैच करना है, जालौर में कौन सा पर्वत है? तो जालौर में रोजा भाकर है एक तो, ठीक है। जयपुर में कौन सा आता है? जयपुर में इनमें से आता है बरवाड़ा। अलवर में कौन सा आता है? अलवर में भानगढ़ आता है और सीकर में रघुनाथगढ़ आपको पता ही है। अगर आपको केवल ये सीकर वाली भी याद होती तो आप कर सकते थे, ठीक है। तो सीकर रघुनाथगढ़ में है, सीकर में रघुनाथगढ़ है, ठीक है। जयपुर में कौन सी है? जयपुर में बरवाड़ा है और बरवाड़ा की ऊंचाई अगर आपसे पूछ ले तो 986 मीटर, 986 मीटर है। रघुनाथगढ़ की आपको पता ही है ऊंचाई 1055 मीटर है। जालौर में कौन सी है? जालौर में है झालोरा, ठीक है, जालौर में है झारोला। अलवर में कौन सी है? अलवर में है भानगढ़ और भानगढ़ की ऊंचाई कितनी है? छः सौ उनचास मीटर, ठीक है। तो ये आपको याद रखनी है, इंपॉर्टेंट चोटी है, पूछी जा सकती है। अगला देखते हैं, उदयनाथ पर्वत राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो करेक्ट आंसर होगा इसका अलवर। जो उदयनाथ पर्वत पर्वत है वो राजस्थान के अलवर जिले में आता है। थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मध्य अरावली क्षेत्र की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो करेक्ट आंसर है इसका तारागढ़। जरगा ये कहाँ पर पड़ती है? उदयपुर राजसमंद में, यानी कि दक्षिण अरावली में है। बैराठ ये जयपुर में है। अचलगढ़ ये आबू पर्वत पर है, जो भी सिरोही में है, ये भी दक्षिण अरावली की चोटी है, ठीक है। अचलगढ़ पांचवें नंबर की चोटी है राजस्थान में और अचलगढ़ की ऊंचाई कितनी है? अचलगढ़ की ऊंचाई है 1380 मीटर। तारागढ़ की ऊंचाई है 873 मीटर, ठीक है, ये आपको याद रखनी है। जरगा, जरगा की ऊंचाई आपसे पूछ रहे तो 1431 मीटर है, उदयपुर राजसमंद में है। हमसे पूछा है मध्य अरावली क्षेत्र की चोटी, तो मध्य अरावली अजमेर में तारागढ़ चोटी है, ये आपको याद रखनी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा मध्य अरावली में अवस्थित है? रघुनाथगढ़ ये शेखावटी में है, सीकर में।
ठीक है, इसकी ऊंचाई है 1055 मीटर। गुरु शिखर दक्षिण अरावली में है 1722 मीटर। नाग पहाड़ ये अजमेर में है, ठीक है, तो अजमेर यानी कि मध्य अरावली क्षेत्र में आ गया, मध्य पार्ट है राजस्थान का, तो नाग पहाड़ यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। खो चोटी कहाँ पर है? खो जयपुर में है, जयपुर अलवर की चोटी है खो। और यदि खो की ऊंचाई आपसे पूछ ली जाए तो खो की ऊंचाई है 920 मीटर, ये आपको याद रखनी है। खो चोटी जयपुर अलवर में है और इसकी ऊंचाई है 920 मीटर। निम्नलिखित में से कौन सा सर्वोच्च शिखर है? रोजा भाकर, इसराना पहाड़, तारागढ़ और झारोला पहाड़। ठीक है, तो करेक्ट आंसर है इसका तारागढ़। तारागढ़ कहाँ पर है? तारागढ़ अजमेर में है और ऊंचाई लिख रहा हूँ मैं 873 मीटर। ठीक है, रोजा भाकर ये जालौर में है और इसकी ऊंचाई है 730 मीटर। ठीक है, झारोला पहाड़ ये भी कहाँ पर है? जालौर में है। इसराना पहाड़, इसराना पहाड़ भी जालौर में है और इसकी ऊंचाई है आठ सौ उनतालीस मीटर। ठीक है, जालौर में एक डोरा पर्वत भी है, इसराना पहाड़ भी है, रोजा भाकर भी है, तो ये जालौर में है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे ऊंची चोटी हो जाएगी तारागढ़ जो कि आठ सौ तिहत्तर मीटर है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ियाँ मध्य अरावली श्रेणी में स्थित हैं? तो मध्य अरावली में अजमेर जिला आता है लगभग लगभग। ठीक है, तीन बार ये क्वेश्चन आ चुका है। तो अजमेर में कौन कौन सी चोटियां हैं? अजमेर में एक तो तारागढ़ है, नाग पहाड़ है और मेरबा मेरवाड़ा पहाड़ियाँ, ये भी अजमेर के आसपास ही हैं। मेरवाड़ा पहाड़ियाँ यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। मेरवाड़ा पहाड़ियाँ निम्नांकित भौतिक उपइकाइयों में से किसका उपविभाजन है? तो करेक्ट आंसर होगा मध्य अरावली श्रेणी का। अभी ऊपर बताया था मैंने, ऊपर क्वेश्चन था कि मध्य अरावली श्रेणी में कौन सी पहाड़ियाँ हैं, तो उसका आंसर था मेरवाड़ा पहाड़ियाँ। यहाँ पूछ लिया गया है कि मेरवाड़ा पहाड़ियाँ किस भौतिक उपइकाइयों का विभाजन है, तो मध्य अरावली श्रेणियों का आंसर होगा। ठीक है, सेकंड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। उत्तरी अरावली की जो चोटी है वो है भानगढ़। ठीक है, क्यों? क्योंकि उत्तरी अरावली किस एरिया में है? अलवर में है ये भानगढ़। ठीक है, और भानगढ़ की ऊंचाई छः सौ उनचास मीटर है। ठीक है, दक्षिणी अरावली की चोटी है यहाँ पर ऑप्शन में ऋषिकेश। जो ऋषिकेश है वो सिरोही में है और ऋषिकेश की जो ऊंचाई है वो है एक हज़ार सत्रह मीटर। ठीक है, मध्य अरावली में तारागढ़ है, ये आपको पता ही है, जिसकी ऊंचाई है आठ सौ तिहत्तर मीटर। ठीक है, तो उत्तरी अरावली, मध्य अरावली, दक्षिणी अरावली, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में, याद रखना है आपको। जिले वाइज सिरोही जिले, उदयपुर जिले, राजसमंद जिले में पूछा जाए तो वो दक्षिणी अरावली में आएगा। अजमेर के आसपास पूछा जाए तो मध्य अरावली में आएगा। यदि अलवर और शेखावटी साइड पूछा जाए तो उत्तरी अरावली आएगा। ठीक है, ये आपको याद रखना है। सिरोही जिले में तीव्र ढाल युक्त ऊबड़ खाबड़ पहाड़ियों को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? तो स्थानीय भाषा में भाकर कहा जाता है, जो आपने क्वेश्चन में भी देखा होगा, रोजा भाकर। ये रोजा भाकर कहाँ पर है? रोजा भाकर है जालौर में, ठीक है। रोजा भाकर पहाड़ियाँ जालौर में है और इनकी ऊंचाई कितनी थी? 730 मीटर थी। तो यहाँ पर भी पीछे भाकर लग रहा है। भाकर का मतलब क्या है? सिरोही जिले में तीव्र ढाल युक्त ऊबड़ खाबड़ पहाड़ियों को भाकर कहा जाता है स्थानीय भाषा में, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। गिरवा क्या है? यहाँ पर ऑप्शन में गिरवा दे रखा है। उदयपुर के चारों ओर की जो पहाड़ियाँ हैं उन्हें गिरवा कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। चारों ओर से पहाड़ियों से घिरे हुए उदयपुर बेसिन को स्थानीय भाषा में किस नाम से जाना जाता है? अभी मैंने ऊपर क्वेश्चन में बताया था गिरवा के बारे में, वही पूछ लिया गया है, ठीक है। तो उदयपुर बेसिन के चारों ओर जो पहाड़ियाँ हैं तस्तरी नुमा, श्रृंखला नुमा, उनको गिरवा कहा जाता है। सेकंड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गिरवा पहाड़ियाँ किस जिले में स्थित हैं? तो आपको आंसर पता ही होगा, उदयपुर के चारों ओर की पहाड़ियों को गिरवा पहाड़ियाँ कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, भौतिक विभाग में जिला सुमेलित करना है हमको। तो भाकर मैंने बताया था, रोजा भाकर जालौर में है और जालौर के पास में ही है सिरोही। तो सिरोही जिले की जो तीव्र ढाल वाली पहाड़ियाँ हैं, तीव्र ढाल वाली पहाड़ियाँ, उन्हें भाकर कहा जाता है। गिरवा उदयपुर के चारों ओर की पहाड़ियों को कहा जाता है। बागड़ और बांगड़, ये दोनों आपको कंफ्यूज नहीं होना है इसमें। यदि बागड़ पूछा जाए तो वो बांसवाड़ा डूंगरपुर को कहा जाता है, ठीक है। यदि बांगड़ पूछा जाए तो वो नागौर शेखावटी क्षेत्र को बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देख लो आप, सी में फर्स्ट हो जाएगा, डी में सेकंड हो जाएगा। राजस्थान का जिला जिसमें एक नगर लगभग 1300 मीटर की ऊंचाई पर बसा हुआ है, तो ये आपको पता होगा सिरोही में आबू पर्वत, और आबू जो माउंट आबू जो जगह है वो 1300 मीटर की ऊंचाई पर बसी हुई है। सिरोही यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला हमको सुमेलित करना है डूंगरपुर, बांसवाड़ा व प्रतापगढ़ क्षेत्र। मैंने आपको बताया था डूंगरपुर बांसवाड़ा वाले क्षेत्र को बागड़ कहा जाता है और शेखावटी क्षेत्र को शेखावटी क्षेत्र को वांगड़ कहा जाता है। डूंगरपुर, पूर्वी सिरोही व उदयपुर जिलों का अरावली पर्वतीय क्षेत्र, इसको भोमट कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट है, भोमट आ सकता है क्वेश्चन में, ठीक है। तो डूंगरपुर, पूर्वी सिरोही व उदयपुर जिलों का जो अरावली पर्वतीय क्षेत्र है उसको भोमट कहा जाता है। आबू पर्वत खंड को अर्बुद कहा जाता है, अर्बुद पर्वत। कोटा बूंदी व बारा क्षेत्र को क्या कहा जाता है? हाड़ौती कहा जाता है। ये तो आपको पता ही होगा, जो दक्षिण पूर्व के जो एरिया है राजस्थान का, कोटा बूंदी बारा झालावाड़, उनको हाड़ौती क्षेत्र कहा जाता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपको। राजस्थान में हॉर्स शू प्रकार की पहाड़ियाँ कहाँ पर हैं? तो करेक्ट आंसर होगा इसका रामगढ़ गांव में। रामगढ़ गांव में राजस्थान में हॉर्स शू प्रकार की पहाड़ियाँ हैं। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
ये घोड़े की नाल जैसी आकृति है। और ये रामगढ़ गांव कहाँ पड़ता है? ये बारां में पड़ता है। ये जरूर आपको याद, डिस्ट्रिक्ट जरूर याद रखनी है, बारां, बारां में पड़ता है। और ये घोड़े की नाल जैसी गोलाकार पहाड़ियाँ हैं रामगढ़ गांव में। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगर आपको क्वेश्चन हेल्पफुल लगे हों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को जरूर दबाएं।